जे भीम अमर रहे अमर रहे अमर रहे शाथियों अबाइस साथ भीम रवमेड करके आज एक सुबत्रीशि जनम में टे सिह अपना रहे तैर और जो आजानीका अमर अबेड़ का दूसरी था लिखे गए थे वो सम्मान आज इस देश में कहीं नहीं मिल रहा है मेरे को यह लग रहा है आज लोग धर्म जातियों के नाउ में आपस में बढ रहे हैं लड़े गाओं के अंदर अपन देख रहे हैं जो अपन लोग मीटिंगों के अंदर आते हैं मीटिंग सुड़के चले जाते हैं लेकिन उसके उपर अपन लोग अनुसरण नहीं करते हैं और जब तक अपन लोग अनुसरम नहीं करेंगे अपन लोग आगे नहीं बढ़ पाएंगे अपन लोग बाबा साहिब के बारे में पढ़ते नहीं है बाबा साहिब ने बिल्कुल सवीदान लिखा लेकिन अकेले बाबा साहिब जी ने वो सवीदान नहीं लिखा था इसके बारे में आप लोग पढ़ो दो सो निन्यार में लोगों ने मिलकर वो सवीदान लिका था जिसमें दो सो इठार में लोगों ने समतन करके बाबा साब को उसका अथेस बढ़ाया था वो दो सो इठार में लोगों ने बाबा साब को अपना नेता चोड़ा था वो बाबा साहब में योगे था थी इसलिए उनको नेता चुणा था और उनके हाथों से उसका रिमोचन या लेकने उनके हाथों से वाता उसके बारे में आप पढ़ाई दो बाबा साहब को स्वन्य की चम्मच लेके पैदा नहीं दिये थे एक गरीब गर में पैदा वे थे उस समय ऐसी परिष्टितिय थी बाबा साहब को पढ़ने नहीं दिया दता था लेकिन आज दो अपर लोगों को हर घर के अंदर सुविताय मिल जाती है पेसे मिल जाती है अपने परिवार के लोग पेसे देते हैं और सरकार भी आप लोगों को पढ़ने के लिए पैसे देती है लेकिन अपर लोग पढ़ते नहीं है सबसे बड़ा मोल मंतरी है कि पहले अपने बच्चों को पढ़ाए और जो नशा की परवर्थी में अपने लोग और अपने समाज के लोग जा रहे उससे अपने लोगों को आपन बचाएंगे जब बाबा साथ के द्वारा है सभीदार की तरव अपने लोग आगे पट पाएंगे और जो गाउं धानियों के अंदर रेने वाले मेरे लोग है उनको जो पढ़े लिगे लोग है शिक्षक गढ़ना है जो भी हतिकारी गढ़ना अपने समाज के वो पहले अपने समाज को मजबूत करेंगे दूसरे लोग मजबूत नहीं करते जागरत नहीं करते हैं वो सोचते हैं कि अपने को सवाल पूछेंगे जब पढ़ोगे और सवाल पूछोगे जब भी आप आगवे बढ़ोगे अपने समाज में यह होता है कि कोई भी बाद में करना है बाद में तो आपकी कोई सुनने वाणा भी नहीं है उन्से आप सुवाद जब तक नहीं कर पाऊ उनसे मुँपर पूछो आप आपने हमाने लिए इतने वर्सों में क्या किया हमने आपके पीछे दोड़ दगे जब वो आपके लिए कुछ ने कुछ करेंगे उन लोगों से आप काम को जब आप मजबूत होगे राजदिती के एक सरक्षण है अपने जीवन के तो उन से अपने अपने लोगों को वच्चित जो दबे कुछ लिए गरीब तब के लोगों के सुनवाई नहीं होती इसलिए उनको आरक्षण दिया कि इतने लोगों को तो लेना ही पड़ेगा इसलिए वह आरक्षण हुआता तो उस आप वही तक्सीमित नहीं रहे अच्छे पड़ोगे तो आप जनरल में भी आगे फाइट पर कर सकते हूं नोकरियों के अंदर भी और जब तक नोकरी शिक्सा की लाइन में आप आके नहीं बढ़ता होगे जब तक इसी परकार अपन लोगों को जो द्वेस तापन जेल रे गाओं में वो जेल नहीं पड़ेगी आज पछेतर साल होने के बावजूद भी गाओं के अंदर कई बार देखते हैं अकबारों में बढ़ पड़ते हमारे जो गरीब तबकिये के समाद एसी एस्टी के भा स्वास दिलाई कि कहीं विशेतर के इंदर आपका समाजिक प्रोग्राम हो आप गोड़ी पर कहीं भी बेटके गूम सबते हो अधिकारी आप इनको प्रोटक्शन देने वाड़े लोग हो यह इस परकार के बेदवाव पाओं में हो रहा है वो नहीं होना चाहिए बहुत सार आप से निवेदन है कि इस समाज को हमेशा साथ देखे जागरती की और नई उमीद और उनती की और बढ़ाने में आप इनका सयोग करें धन्यवाद और पूरी वेलफेर सोसाइटी और बाबाशा के अनुवाईयों का मैं धन्यवाद क्या पित करता हूं कि आपने इस मंस के पर मेरे को बोलने का मोका दिया और माल समान दिया इसका लिए मैं हमेशा के हमेशा के आपका रीड़ी रहूंगा और एक सोसाइटी के जो भी आप यह पदा रहें उनसे मेरा दिवेदन रहेगा कि जो बाबाशाब की मूर्ति अगर मकरणा में लग रही है तो मकरणा पुर इसके सामने वो मूर्ति रहेगी तो हमेशा जो भी वाबाशाब के नवाई है वो वाज से गुजरेंगे और मैं तो यह निवेदन करूंगा कि जो लोग अगर वो मूर्ति लगा रहे तो मार्बल की नहीं लगा कि वो मूर्ति अस्त दातु की लगवाए ताकि उसके इसके सामाचार के साथ उसके साथ रहोगे तो आपका समाच्ब जाएगा पिछल्गार हमने दो तिन वार देखा है खानों के अंदर हमारे मजदूर भाई A.C.H.T. के कतम हो जाते हैं उसमें लोग डर्गते हैं आते हैं नहीं सामने कि क्या होगा अरे उनके आप समाज के लोगों के साथ आपका समाज हमें साथ को याद रखेगा आपको समाज याद रखेगा अपने दिलों में आपका राज करों के धन्यवाद जहीं जैभी सबसे पहले आज बाबा साथ के जनम दिवस पर आप सभी को हर दिक बदाई शुक्ताम है और जैसा कि अभी बताया सभी मैं तो देखा नहीं लेकिन रेली जो आज की जो पिछली बार जो रेली थी उससे अच्छी आज जो मैं देख रहा हूं जो भीड है इसलिए बार जो फंक्शन था इसी जगे दा मैं भी था है अपे कुर्चिया नजर आई थी लोग कम थे अपकी बार ज्यादा है लोग और कुछ लोग बार से भी चले गे तोड़ी गर्मी है और परंडान भी चोटा है अगली बार थोड़ा बड़ा बनवाईए इसको भार तक लगओं तो मैं अपने विचाल गत्तुरों से पूर वक्ताओं द्वारा कुछ है बाते मैं ने शुनी तुसे इसाब से मैं कुछ कहना है चंगो उसमें अक्षार अपन देखते हैं लोग कहते हैं कि साथ जो भारतिया समिधान बना उसमें बहुत सारे सदिश थे और अकेले उनका युगदान नहीं था यो शायद वो उन्होंने पढ़ा नहीं गई समिधान इन्वादरी सवाम में 389 मेंबर थे ठीक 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 लेकिन समिधान को लिखने का काम ड्राफ कम्टी तो सुपा गया उसमें मेंबर कम थे उसके जो अद्दक्स थे वो बाबसक थे और उस कमिटी में जो मेंबर थे वो सारे लोग जो है बीजी थे या तो कोई बिमार था या कोई विदेश सले गया या किशे को टाइम नहीं था क्योंकि जादा तर लोग उसमें कोई मेंबर थे जो पैसे वाले थे उस समय पे का तो को चारा ठाशा जो है बाबा साथ के आया और साथ बाबा सादे पूरी मेंठ करके सारे वह सारे देशों के समिधान को बढ़के और इसको थे भी भी लगर्वांज 2013 करशी 6 इसलिए बाबा साथ को समया निर्मा तक है तो बाकी मेंबर का कोई रोल नहीं था नगन में था दूसरा जो गोड़ी पे चड़ने वाली बात है कि लोग गोड़ी पे चड़ने नहीं देते हैं तो वो लोग कौन है जो चड़ने नहीं देते हैं वो मांची गुरुप से बिमार है, मांची गुरुप से बिमार लोग हैं और वो इस तरह की अर्कत करते हैं। वो याद रखेगा कि दुबारा ऐसे अपने करते हूं। और देखें। संगस वाली बात है कि पूरे जीवन पर संगस उन्हों ने किया। और उन्होंने जो संगस किया और उन्हों के सामने जो कटनाया थी। मुझे लगता कि आज किसी के सामने है वो। क्योंकि वो जो संग हम कर सकते थे। हमारे सामने आतिकों परिस्ते दिया। लेकिन उन्होंने वो विवस्ता कर दी। कि आज हमको वो सब जेलने को नहीं बढ़ रहा है। कुछ भी नहीं है आज हमारे साथ जो अभी कईचे के सुन्यों को मिलता है अभी कई लोगों ने इस तरीके से कई टूचिटी के केस भी धर्ज वें। लेकिन जो उन्होंने देखा था। अब आपको मदाओं में गटना उनीस तो उन्तिस की गटना। बावा साहब 1913 में 22 सार की उमरे में अमरीका चलेगे थे पढ़ने के लिए वहां से लोटे उसके बाद की गटना आई है। वह कहीं प्रोग्राम में किसी अपने दलिद भाईयों ने बुलाया। इस सब्सक्राइब करने के बाद में उन्होंने का हमारे घर चलो। ले जाते हुई ओंडीक है। उस समय तंगे चला करते हैं। बाहर जब देखा तो तंगे वाले जितनींवी थे उन्होंने सब नोहला करते हैं। क्यों क्यों कि वह दलिट थे अच्रूथ यह नियता कि उसरा पड़े लिगे थे वहां से पढ़ गया इंगलेंड से बाहर से अमरीका से लंदन से इतिक डिग्रिया लिए कोई मतला नहीं को क्योंकि उनके जो विचार जो उनकी मानसिक्ता जो है वो उसका दर है कि मैं बदानो तो जब किशी ने वहां सारे तांगे वाले बांगे एक ने बड़ी उसकल जाके उसने हिमत कहीं कि भाई चलो ठीक है मैं लेच दूँगा लेकिन मेरी एक सर्थ है कि मैं नीचलंगा ताम आप बैटो और खुद ही रखो चलो मैं पैदल पैदल चलूँगा देखो आप उस तांगा हुए बैट गें अब किस्मत कराब थी क्योंकि वो जो चलाने वाला था वो भी विचारा हुए उसने पैसे आगी तो आगे चला तो तांगा में पलट गे और वो गिर गे और बादा साथ गिर गे और उनको फैक्चर भी हो गया उसकी आप सोचिए इतना पड़ा द था आदमी जब उनकी उम्र रही हुए कर यह gordi थी साल के असपास कर अदने जो अमेसे जो इसकी उसवत कर निको सबयाओं परें तो पुरे जीवन पर उनुने उनके मन में उनके जो क्या चरहा होगा आज आपके साथ में अपने साथ में छोटी भी घटगा होती है तो पूरा घुल जाता हुए उनके साथ में पाने पहरा होगा इनका सब्सेत में इसमें और जो श्कूल में को बच्चे बढ़ रहे हैं हमने भी पढ़ा है तो वो सारी बात आप पढ़े जानते हो सारी बाते क्या क्या होई थी लेकिन वो जो दंस जो तो क्या करेंगी उसको क्या सब्द है इसा इतना गिनोरा काम जो इतनी चीजे जो उन्हों ने जी घी उसके बाद में उन्होंने देखा कि ये मैं तो इतना पड़े मेरे साथ हो रहा है बागी यह तो विचारे जो पैटे हैं जो वहाँ पे उस वक्त थे लोग जो अनपड़ते पड़े नहीं थे उनके साथ तो क्या होता होगा आप जानते हो अगर वह इतने मतलब आजादी के बाद में मंत्री भी बन गए थे फिर उन्होंने अपने सब्दातों संजोता नहीं किया और मंत्री बद भी छोड़ दिया वह चाते हैं तो अपना जीवन और भी अच्छे से उजार सकते हैं लेकिन आज सब की लिए उन्होंने वो सारे सेक्रिफाइस किये और उनकी बदोनत है कि आप यह बेटे हैं मैं भी यह बैटाओं मैं वा बैटता हूं सामने अफिस में विकाज़ाओं उनकी वेज़े से यह हमको नहीं बुनना जी है दूसरी उन्होंने जो देखा उस समय काले चुकि उन्होंने हिंदु धर्म छोड़ दिया था बहुत धर्म अपना है 56 में आठ लाग अनियायक साथ में बहुत दर्म अड़क किया क्यों क्योंकि उन्होंने देखा कि जो बाकी दो जर्म थे इंदु धर्म में दो पैदा हुए थे इंदु धर्म की जो खानिया थी सबसे बड़ी जातिवाद की और चुवाचूत की थी वो चांते थे और उन्ह दो मैंने पहले ही उन्होंने किया था बहुत दर्म अपनाया था प्रत्यू से अपने दिर्वाण समय तो वो जो संगास जो उन्होंने किया आप आप देख सकते हो उनको जम लगा क्योंकि पर्थम गौल में समय था 1930 में उसमें उन्होंने अपना तलित वर्गों को लेके एक राधिनती बाशा पर्थम बाशा मानी है उसको वो उन्होंने वहाद दिया उसके बाद से उन्होंने यह मानी है कि और दरीतों के लिए अपना सिंगर्स अपना जीवन पूरा जीवन जो उन्होंने उसमें जोग दिया और उन्हें लग गया था कि ये लोग जो तत्कालिन समय में तत्कालिन कांग्रेस जो थी वो गांदी जी उनको कते ही उनके विस्वास नहीं था कि ये लोग जो है इनको परियाद प्रतिजित नहीं देए तो उन्हें प्रतक निरवास्जिका की ही दिन गांड की उन्हें का कि हमकु तो प्रतक से चाहिए तो उसमें जो प्रतक अलग से जो निरवास्जिका थी उसमें दो متेने का राई दिया गया और वो न裡टीन transition में कमिनल अवाड के नाम से जारीधी w gonna कि जिसके खिलाब गान्दी जी ने अंदुलब किया और फिर बाइदी जी के तब